आज के इस वीडियो में हम लोग इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने वाले हैं, तो शुरू से लेकर आखिरी तक इस वीडियो को देखते रहिए। इससे आपके कैलकुलेशन अप्रोच में काफी ज्यादा सुधार देखने को मिल सकता है। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं कि यहाँ पर है zero point zero zero two four one, तो इसका पॉइंट हटाकर हम लोग लिख लेते हैं। तो इसको पॉइंट हटाकर जब हम लोग लिखेंगे तो इसको लिख सकते हैं 241 मल्टीप्लाइड बाई, अब देखिए पॉइंट के बाद इसमें पांच प्लेस है तो इसको लिख सकते हैं ten to the power minus five. Same ऐसे ही आप देख सकते हैं इधर है 8.4, तो 8.4 को हम लोग लिख सकते हैं 84 multiplied by ten to the power minus one, क्योंकि पॉइंट के बाद इसमें एक प्लेस है। सेम ऐसे ही इधर भी 8.4 है तो इसको भी हम लोग लिख सकते हैं 84 multiplied by ten to the power minus one. और इसके साथ ही साथ आप देख सकते हैं ten to the power minus two, ten to the power minus two, ये दोनों मिलकर हो जाएगा ten to the power minus four. यहाँ पर देखिए ब्रैकेट में 8.4 multiplied by ten to the power minus two है, तो अगर हम लोग 8.4 into ten to the power minus two को पॉइंट में लिखें तो ten to the power minus two है, इसलिए ये जो पॉइंट है ये दो प्लेस इधर जाएगा। दो प्लेस इधर जब जाएगा तो एक प्लेस 8 लेगा और दूसरे प्लेस के लिए एक और जीरो आएगा, यानी कि हम लोग लिख सकते हैं पॉइंट जीरो एट फोर। पॉइंट के पहले जीरो भी लिखा जा सकता है, यानी कि जीरो पॉइंट जीरो एट फोर। तो एक्चुअल में यहाँ पर आ गया one minus zero point zero eight four. तो वन में से जीरो पॉइंट जीरो एट फोर को सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं, तो ऐसे करना पड़ेगा one point zero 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 point zero eight four, इसको हटाकर हम लिख लेते हैं zero point nine one six, zero point nine one six. अब अगर हम लोग जीरो पॉइंट नाइन वन सिक्स का पॉइंट हटा दें तो देखिए पॉइंट के बाद इसमें तीन प्लेस है, इसलिए इसको हम लोग लिख सकते हैं 916 multiplied by ten to the power minus three. अब यहाँ पर देखिए ten to the power minus five है, ten to the power minus one है, ten to the power minus one है, ten to the power minus four है। अगर सबको ऐड कर लिया जाए पाँच एक छः एक सात और चार ग्यारह, तो ten to the power minus eleven हो जाएगा। तो कुछ ऐसे हो जाएगा two forty one multiplied by eighty four multiplied by eighty four और ten to the power minus eleven, और इधर है nine hundred sixteen multiplied by ten to the power minus three.
अब ten to the power minus eleven को ten to the power minus three से कैंसिल कर देंगे तो बचेगा ten to the power minus eight. तो दोनों को हटाकर हम लिख लेते हैं ten to the power minus eight, ten to the power minus eight. अब 84 और 916 दोनों 2 से कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा 42 और इसको 2 से कैंसिल करेंगे, 2 से 4 टाइम्स में 8 आएगा, फिर 11 बनेगा तो फाइव से 2 टाइम्स में 10 आएगा, फिर 8 से 2 टाइम्स में 16 आ जाएगा। फिर से 2 से कैंसिल हो सकता है तो यहाँ पे आ जाएगा 21 और इसको 2 से कैंसिल करेंगे तो 229। तो फाइनली हमारे पास बचा हुआ है 241 multiplied by 21 multiplied by 84 divided by 229 और मल्टीप्लाइड बाई माइनस एट भी साथ में है। अब 21 का और 241 का मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो 21 से 21 से कम 21 हो जाएगा, दो बचेगा, 21 चौका चौरासी और दो छियासी हो जाएगा, आठ बचेगा, 21 दूना बयालीस और आठ हो जाएगा 50, तो पाँच हज़ार इकसठ और फिर चौरासी का मल्टीप्लाई करना है। तो 5061 और 84 का हम लोग मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो हमको मिल गया four two five one two four divided by two two nine multiplied by ten to the power minus eight. अब four two five one two four को टू ट्वेंटी नाइन से डिवाइड कर देंगे। अगर आप टू ट्वेंटी नाइन से डिवाइड करना नहीं चाहते हैं तो आप इसको टू थर्टी लिखकर भी डिवाइड कर सकते हैं। तो टू थर्टी आप जब लिखेंगे तो जीरो को हम लोग एडजस्ट कर लेंगे और ट्वेंटी थ्री से हमको डिवाइड करना पड़ेगा। इस तरीके से आप तभी करें जब दिए गए ऑप्शन में जो आंसर्स हों उनमें डिफरेंस ज़्यादा देखने को मिले। अगर डिफरेंस थोड़ा बहुत है तो आपको यहाँ पर अप्रोक्सीमेशन नहीं लगाना चाहिए। तो यहाँ पर हम जो दिया है उसी से डिवाइड करेंगे, यहाँ पर हम अप्रोक्सीमेशन नहीं लगा रहे हैं। लास्ट में यहाँ पर हंड्रेड बचा हुआ है और टू ट्वेंटी नाइन से हंड्रेड को डिवाइड करना है तो ऐसे तो डिवाइड होगा नहीं, पॉइंट लगाना पड़ेगा। यहाँ पर पॉइंट लगा के यहाँ पर हम लोग जीरो लगाएंगे। तो इसके आगे जरूरत नहीं है, इसके आगे हम लोग नहीं करेंगे। तो फाइनली हमको यहाँ पर मिल रहा है one thousand eight hundred fifty six point something, point something आ रहा है और यहाँ पर है ten to the power minus eight. Scientific notation में लिखने के लिए इस पॉइंट को हम लोग तीन प्लेस इधर कर लेते हैं। तीन प्लेस इधर करेंगे तो ये हो जाएगा one point eight five six multiplied by, अब तीन प्लेस इधर करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा ten to the power minus five. हमने ten to the power minus eight में से ten to the power minus three निकाल कर पॉइंट को इधर शिफ्ट कर दिया, ये हो गया वन पॉइंट एट फाइव सिक्स। और जब ten to the power minus three इसमें से निकल जाएगा तो बचेगा ten to the power minus five. तो यही फाइनल आंसर हो जाएगा।